हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम Effective Demand और Determinant of Demand को रिवाइज करेंगे। आप अगर गाड़ी चला रहे होंगे या कुछ भी कर रहे होंगे, आप सिंपली हेडफोन लगा लीजिए और शांति से अगर ये वीडियो मतलब ऑडियो अगर सुन भी लेंगे तो भी आपका रिवीजन हो जाएगा। ओके, सो बाकी कुछ बात ना करते हुए I will directly start the revision. So guys, what is Effective Demand? Normally हम क्या सोचते हैं कि हमें कोई चीज़ पसंद है या कोई चीज़ का अगर यूज़ है, यानी कि वो चीज़ यूजफुल है या वांट है या नीड है, तो उसका मतलब उसका डिमांड है। बट Economics में ऐसा नहीं होता है। Economics ये बोलता है कि अगर वहाँ पे कुछ स्पेसिफिक क्राइटेरियाज अगर वो चीज़ फुलफिल करती है तभी हम बोलेंगे कि वहाँ पे Effective Demand है। What are those criterias? The first criteria is desire, second criteria is ability to pay and the third criteria is willingness to pay. Correct? फिर से एक बार बोलेंगे, desire, ability to pay and willingness to pay. Desire, ability to pay and willingness to pay. Desire, ability to pay and willingness to pay. मेरे साथ आप मन में ही रिवाइज करते जाओ, बोलो desire, ability to pay and willingness to pay, desire, ability to pay and willingness to pay. Demand को बताते टाइम पे, प्रेजेंट करते टाइम पे, लिखते टाइम पे हमको और दो चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, वो है पीरियड और प्राइस। यानी कि कभी भी हमें अगर डिमांड के बारे में बोलना है तो हमें तीन चीजें बोलनी पड़ती है कि क्वांटिटी डिमांडेड कितनी है, कितने पीरियड में वो क्वांटिटी डिमांड की गई है और कितने प्राइस पे। यानी कि अगर मैं सिर्फ बोलूं कि मेरी 100 डजन केले की डिमांड है मेरे पास, तो उतना काफी नहीं होगा, that is, that is not enough. हमें बोलना पड़ेगा मुझे एक हफ्ते में 100 डजन केले की डिमांड है एट रुपीज फोर्टी पर डजन। इतना अगर मैं पूरा बोलता हूँ तभी बोला जाएगा कि आपने करेक्ट, करेक्टली बोला है, कितनी डिमांड है वो करेक्टली बोला है। This is the proper representation of Effective Demand. तो चलो Effective Demand हो गया। अभी देखेंगे हम समरी ऑफ डिटर्मिनेंट्स। हमने जो समरी बनाई थी, अगर आप गाड़ी वगैरह नहीं चला रहे होंगे तो आप अपने रजिस्टर में ये पेज ओपन कर सकते हो। अगर आप नहीं भी कर सकते तो भी अगर सुन लेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। The first determinant is price of the commodity. अच्छा, हम देख क्या रहे हैं? हम देख रहे हैं Determinant of Demand, यानी कि डिमांड को डिटरमाइन करने वाले फैक्टर्स, यानी कि ये ऐसे कुछ फैक्टर्स है जो डिफाइन करेंगे कि डिमांड ज्यादा होगी या कम होगी। तो पहला फैक्टर है हमारा Price of the commodity. यहाँ पे हम देखते हैं अगर प्राइस ज्यादा है तो फिर बच्चों डिमांड होगी कम, राइट। अगर प्राइस ज्यादा है तो डिमांड कम, अगर प्राइस कम है तो डिमांड ज्यादा। फिर से बोलेंगे एक बार, अगर प्राइस ज्यादा है तो डिमांड कम और अगर प्राइस कम है तो डिमांड ज्यादा। यहाँ पे जो रिलेशन है प्राइस और डिमांड के बीच में, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं इनवर्स रिलेशन। इसको हम क्या बोलते हैं? Inverse relation. Inverse relation, क्योंकि अगर प्राइस ऊपर जा रही है तो डिमांड नीचे आएगी और अगर प्राइस नीचे जा रही है तो डिमांड ऊपर जाएगी, दोनों भी अलग-अलग डायरेक्शन में जाएंगे, इसलिए इनवर्स रिलेशन।
नेक्स्ट है हमारा price of the related commodities. उसके अंदर हमने देखा था कॉम्प्लीमेंट्री और कॉम्पिटिंग। कॉम्प्लीमेंट्री का एक एग्जाम्पल बोलो बच्चों फटाफट, कॉम्प्लीमेंट्री का एक एग्जाम्पल बोलो। हम बोल सकते हैं कॉम्प्लीमेंट्री के अंदर पेट्रोल और व्हीकल, यानी कि हम ये दोनों भी एक साथ में यूज करते हैं। इसका क्या क्राइटेरिया है कॉम्प्लीमेंट्री का? यहाँ पे दोनों चीजें आपने साथ में यूज करनी चाहिए, correct, together. These are called and product. And product मतलब दोनों भी एक साथ यूज होते हैं। यहाँ पे क्या होता है बच्चों, अगर एक प्रोडक्ट की डिमांड अगर सॉरी एक प्रोडक्ट की अगर प्राइस बढ़ती है, यानी कि व्हीकल की अगर प्राइस बढ़ जाएगी तो पेट्रोल की डिमांड कम हो जाएगी। आ रहा है ध्यान में आपको? अगर व्हीकल की प्राइस बढ़ेगी तो पेट्रोल की डिमांड कम होने वाली है, और अगर व्हीकल की प्राइस कम हो जाएगी तो पेट्रोल की डिमांड बढ़ने वाली है। मतलब एक प्रोडक्ट की प्राइस अगर कम होती है तो उसका जो रिलेटेड प्रोडक्ट है दूसरा, उसकी डिमांड पे असर पड़ता है। तो एक की अगर प्राइस कम हो गई तो दूसरे की डिमांड बढ़ेगी, एक की अगर प्राइस बढ़ गई तो दूसरे की डिमांड कम हो जाएगी। हमने दूसरा टाइप देखा था रिलेटेड कमोडिटीज के अंदर, वो था कॉम्पिटिंग। कॉम्पिटिंग मतलब एक दूसरे से कॉम्पिट करने वाली दो गुड्स, जिसको हम सब्सटीट्यूट्स भी बोल सकते हैं, जिसको हम अल्टरनेटिव्स भी बोल सकते हैं, राइट। इसके अंदर हमने एग्जांपल देखा था टी और कॉफी, यानी कि मैं चाय या कॉफी लूंगा, चाय और कॉफी दोनों भी मैं साथ में नहीं लूंगा। इसको हम बोलते हैं और प्रोडक्ट, मतलब ये एक दूसरे की जगह यूज होते हैं। These are used in place of each other, correct. तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, अगर चाय की अगर प्राइस बढ़ गई तो फिर कॉफी की डिमांड यहाँ पे बढ़ने वाली है। Are you getting me? अगर चाय की प्राइस बढ़ गई तो कॉफी की भी डिमांड बढ़ने वाली है, राइट। और अगर चाय की प्राइस कम हो गई तो कॉफी की भी डिमांड कम हो जाएगी, क्योंकि जिसकी प्राइस कम है डिमांड उसके ऊपर शिफ्ट हो जाएगी। जैसे चाय की प्राइस बढ़ गई तो कॉफी सस्ती हो गई, मतलब कॉफी की डिमांड बढ़ेगी। और अगर चाय की प्राइस कम हो गई मतलब चाय सस्ती हो गई तो कॉफी पीने वाले लोग चाय पे शिफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे क्या है बच्चों, डायरेक्ट रिलेशन। तो कॉम्प्लीमेंट्री के अंदर है इनवर्स रिलेशन, कॉम्पिटिंग के अंदर है direct relation. Are you getting me? The third one is disposable income of the consumer. General rule यहाँ पे ये है कि इनकम अगर बढ़ रहा है तो डिमांड भी बढ़ने वाली है, करेक्ट। इनकम अगर बढ़ रहा है तो डिमांड भी बढ़ने वाली है। तो जनरल रूल के हिसाब से डायरेक्ट रिलेशन है, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगा वैसे वैसे डिमांड भी बढ़ेगी। लेकिन इसके अंदर हमने तीन टाइप के गुड्स देखे थे, एक था इंफीरियर और दूसरा नॉर्मल के अंदर इसेंशियल या नॉन ड्यूरेबल, और तीसरा नॉर्मल के अंदर ड्यूरेबल या फिर उसको आप बोल सकते हो लग्जरी या फिर प्रेस्टीज। तो इंफीरियर कमोडिटीज के केस में क्या होता है बच्चों, जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे आपका शुरुआत में क्या होगा, जैसे थोड़ा थोड़ा इनकम बढ़ गया तो इंफीरियर कमोडिटी की डिमांड थोड़ी बहुत बढ़ेगी, लेकिन अगर इनकम एक लेवल से ज्यादा बढ़ गया, मतलब increase in income beyond a certain level, beyond a certain level, beyond a certain level, मतलब एक लेवल से ज्यादा अगर आपका इनकम बढ़ जाता है तो आप शिफ्ट कर जाएंगे इंफीरियर गुड्स पे से नॉर्मल गुड्स पे, और उसकी वजह से इंफीरियर गुड्स की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी, राइट। इंफीरियर की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी। मतलब ही इनकम जब एक लेवल तक बढ़ेगा, थोड़ा-थोड़ा बढ़ेगा, तब तक इंफीरियर की डिमांड बढ़ेगी। इसके लिए हमने यहाँ पे लिखा है increase up to certain level. थोड़ा-थोड़ा जब इनकम बढ़ रहा है तब इंफीरियर की डिमांड बढ़ेगी, लेकिन जब ये इंक्रीज इन इनकम जो है ये जब एक लेवल से भी ज्यादा बढ़ जाएगा तो आप इंफीरियर से नॉर्मल पे शिफ्ट हो जाओगे, तो वहां पे क्या होगा, इंफीरियर कमोडिटी की डिमांड कम हो जाएगी। सेकेंड हमने पार्ट देखा था नॉर्मल गुड्स। नॉर्मल गुड्स के अंदर इसेंशियल या नॉन ड्यूरेबल, जिसके एग्जांपल में नॉर्मल अपना फूड, क्लोथिंग वगैरह आता है जो डेली यूज के लिए हम यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है बच्चों, जैसे जैसे इनकम बढ़ता है वैसे वैसे इन प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ती है, लेकिन यहाँ पे प्रपोर्शन कम है, यानी कि लोअर प्रपोर्शन। और नॉर्मल गुड्स के अंदर दूसरा टाइप हमने देखा था ड्यूरेबल, लग्जरी या प्रेस्टीज। तो इसके अंदर क्या होता है, एग्जाम्पल के तौर पे टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ये सब इसके एग्जाम्पल्स है। यहाँ पे क्या होता है, जैसे जैसे इनकम बढ़ता है वैसे वैसे इनकी डिमांड बढ़ती है, लेकिन यहाँ पे हायर प्रोपोर्शन में बढ़ती है। तो इसेंशियल और ड्यूरेबल में डिफरेंस इतना ही है, मतलब दोनों में भी डिमांड बढ़ने वाली है, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगा डिमांड बढ़ेगी, लेकिन इसेंशियल के अंदर प्रोपोर्शन कम रहेगा और, अ, इसके अंदर ड्यूरेबल के अंदर प्रोपोर्शन ज्यादा रहेगा। वाइसे वर्सा, मतलब जब इनकम कम होगा तब भी क्या होने वाला है, डिमांड कम होगी, लेकिन इसेंशियल नॉन ड्यूरेबल गुड्स के अंदर लोअर प्रोपोर्शन रहेगा, कम होने का प्रोपोर्शन भी कम ही रहेगा इसका। और ड्यूरेबल, लग्जरी या प्रेस्टीज गुड्स के अंदर बहुत ही स्टीप फॉल आएगा। स्टीप मतलब बहुत ज्यादा, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में ये कम हो जाएंगे, इसका गिरने का प्रोपोर्शन बहुत ज्यादा रहने वाला है। उसके बाद में हमने देखा था टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस, मतलब इन फैशन जो गुड्स है जो लोगों को पसंद आ रहे उनकी डिमांड ज्यादा रहेगी, जो आउटडेटेड है उनकी डिमांड कम होगी। इसके अंदर हमने चार इफेक्ट देखे थे, डेमोन्स्ट्रेशन, बैंड वैगन, स्नॉब और वेबलन। डेमोन्स्ट्रेशन मतलब बच्चों जिसके अंदर आप किसी मॉडल को, किसी आर्टिस्ट को, किसी स्टार को, someone who is better than you, उसको फॉलो करते हो, वो अगर कोई चीज यूज कर रहा है तो वो देख के आपको इच्छा होती है कि मैं भी यूज करूँ। ये शायद आपका बड़ा भाई भी हो सकता है, ये आपका कोई दोस्त हो सकता है जो आपसे ज्यादा कमाई करता है, कोई भी हो सकता है। दूसरा है हमारा band wagon effect. Band wagon के अंदर हम देखते हैं जो ट्रेंड है, जो जनरल पब्लिक है वो जो यूज कर रही है वो आप यूज करना चाहते हो। आपका बाजू वाला, आपका दोस्त, आपका भाई, सब लोग यूज कर रहे हैं, नई फैशन आई कपड़ों की, तो आप चाहते हैं कि ये ट्रेंड मैं भी सेट करूँ, ये ट्रेंड मैं भी फॉलो करूँ, तो उसको बोलते हैं बैंड वैगन इफेक्ट। ये दोनों इफेक्ट के अंदर आपकी डिमांड बढ़ती है क्योंकि आपने किसी और को वो प्रोडक्ट यूज करते हुए देख लिया।
हमने अगले दो इफेक्ट देखे थे, स्नॉब और वेबलन। स्नॉब और वेबलन इफेक्ट की वजह से डिमांड जनरली कम हो जाती है। स्नॉब इफेक्ट और वेबलन में आपको ऐसी कोई इच्छा होती है कि दूसरों के पास जो है मेरे पास कोई यूनिक प्रोडक्ट होना चाहिए जो दूसरों के पास नहीं है, करेक्ट। अगर किसी के पास मैं वो प्रोडक्ट देख लेता हूँ तो मुझे लगता है कि वो चीज़ मेरे पास नहीं है अभी, मतलब मुझे नहीं चाहिए वो चीज़, करेक्ट। यहाँ पे एक क्या बोलते हैं, एक अंदरूनी इच्छा है कि यहाँ पे आपको यूनिक बनना है, यूनिक, राइट, दूसरों से अलग बनना है। तो स्नॉब के अंदर यूनिकनेस चाहिए, वो जो यूनिकनेस आएगा वो आएगा वो प्रोडक्ट पे से, कि वो प्रोडक्ट कुछ तो यूनिक चाहिए, उसके अंदर कुछ अलग फैसिलिटीज होनी चाहिए जो बाकी लोगों के पास नहीं है। और वेबलन के अंदर आप यूनिकनेस ढूंढते हो through expensive commodities, through high price commodities, जहाँ पे कीमत ज़्यादा है वैसे प्रोडक्ट आप खरीदते हो ताकि वो चीज़ें बाकी लोग ना खरीदे और आपके पास वो प्रोडक्ट रहे जो बाकी लोगों के पास नहीं है। नेक्स्ट हमने देखा था कंज्यूमर फ्यूचर एक्सपेक्टेशन। अगर उसको लगता है प्राइस बढ़ने वाली है तो वो आज का डिमांड बढ़ा देगा, उसको लगता है प्राइस कम होने वाली है तो आज का डिमांड कम कर देगा, उसको लगता है आगे चल के मेरा इनकम बढ़ने वाला है तो आज की डिमांड बढ़ा देगा, उसको लगता है आगे चल के मेरी इनकम कम होने वाली है तो वो आज की डिमांड भी कम कर देगा। तो it is about the future, वो आगे का सोच के अपने डिसीजंस ले रहा है। फिर हमने पांच अदर फैक्टर्स भी देखे थे जिसके अंदर था पॉपुलेशन, अगर पॉपुलेशन ज़्यादा मतलब डिमांड ज़्यादा, पॉपुलेशन कम मतलब डिमांड कम। डेमोग्राफी या इसके अंदर हमने देखा था एज ऑफ द पॉपुलेशन, तो आपका जो प्रोडक्ट है उसके सूटेबल एज के लोग अगर ज़्यादा है, यानी कि आप टॉयज बनाते हो और आजू बाजू की लोकेलिटी में बच्चे ज़्यादा है तो आपके प्रोडक्ट के लिए डिमांड ज़्यादा होगी, लेकिन अगर बूढ़े लोग ज़्यादा है तो फिर आपके प्रोडक्ट के लिए डिमांड कम रहेगी, तो उसके हिसाब से हमें सोचना है। नेक्स्ट है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम ज़्यादा मतलब डिमांड ज़्यादा, नेशनल इनकम कम मतलब डिमांड कम। नेशनल इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन अगर वो फेयर होगा, इक्वल होगा तो फिर डिमांड ज़्यादा होगी। अगर नेशनल इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइक्वल होगा, सोसाइटी के अंदर इनइक्वालिटीज होंगी, तो फिर बच्चों डिमांड कम होगी। उसके बाद में हमने देखा था गवर्नमेंट पॉलिसीज। अगर गवर्नमेंट पॉलिसीज आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करती है तो डिमांड ज़्यादा, अगर डिमोट करती है, बैन करती है या रेस्ट्रिक्ट करती है तो डिमांड कम। इसके साथ साथ ही गवर्नमेंट अगर आपके प्रोडक्ट के लिए सब्सिडी दे रही है तो डिमांड ज़्यादा, अगर हेवी टैक्सेस लगाती है तो डिमांड कम। इसके साथ साथ हमने देखा था ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स के लिए नॉर्मली हम लोन लेते हैं ना, जैसे बड़े घर लेना है, बंगला, कार, ये सब चीज़ों के लिए हम जनरली लोन लेते हैं। लोन को बोलते हैं कंज्यूमर क्रेडिट फैसिलिटीज। तो कंज्यूमर क्रेडिट फैसिलिटी लेना मतलब लोन लेना अगर आसान होगा, प्रोसीजर अगर आसान है मतलब इजी है, तो डिमांड ज़्यादा होगी प्रोडक्ट के लिए, और अगर लोन लेना मुश्किल है तो फिर प्रोडक्ट के लिए डिमांड कम होगी। और इंटरेस्ट रेट, मेरा जो लोन लेना है, कंज्यूमर लोन्स जो है मेरे, उसका अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा तो मेरी डिमांड होगी कम, और इंटरेस्ट रेट अगर कम होगा तो मेरी डिमांड होगी ज़्यादा। सो आई होप कि ये पूरा का पूरा आप याद रखोगे और ये वीडियोस बार-बार सुनेंगे। Best of luck guys and happy learning.